Hello student, how are you? Today I am going to discuss about the type of computer. तो आइए समझते हैं कितने टाइप्स के कंप्यूटर होते हैं और उनके एग्जाम्पल भी समझेंगे हम। तो पहला है एनालॉग कंप्यूटर, दूसरा डिजिटल कंप्यूटर, तीसरा हाइब्रिड कंप्यूटर। तो एनालॉग कंप्यूटर क्या होता है? Which work on continuous and variable data, जो कंटिन्यूअस और वेरिएबल डाटा पे काम करता है, सच एज इलेक्ट्रिक करंट और वोल्टेज, जो वोल्टेज और इलेक्ट्रिक करंट पे काम करता है। तो इसका अगर हम एग्जांपल देखेंगे तो जैसे स्पीडोमीटर है, जैसे गाड़ियों पे जो स्पीड नापने वाला लगा रहता है कि कितनी स्पीड है, या जो मल्टीमीटर, वोल्टामीटर ये हैं जो इलेक्ट्रिक करंट नापने के काम आते हैं, तो वो इस कैटेगरी में आते हैं। दूसरा जो आता है वो आता है डिजिटल कंप्यूटर। डिजिटल कंप्यूटर क्या होता है? Which work on binary digit या बाइनरी डाटा, जो जीरो और वन के फंक्शन पे काम करता है वो क्या होगा? वो आपका डिजिटल कंप्यूटर होगा। नेक्स्ट है हाइब्रिड कंप्यूटर। हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होता है? कॉम्बिनेशन ऑफ एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर। जो एनालॉग और डिजिटल यानी ये जो दो कंप्यूटर हैं इन दोनों को मिल के या इन दोनों को मिला के हाइब्रिड कंप्यूटर बनता है। इसका एग्जाम्पल है ईसीजी मशीन, ठीक है, बेस्ट एग्जाम्पल है जो हॉस्पिटल में यूज होती है ईसीजी मशीन। जैसे अल्ट्रासाउंड मशीन भी होती है जिसमें हमारे इंटरनल बीमारियों का पता चलता है, ठीक है, तो वो चेक करने के लिए, या हमारे जो ऑर्गन्स हैं वो सही, इंटरनल ऑर्गन जो हैं वो सही ढंग से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो उनको चेक करने के काम आता है। उसके बाद जो ये डिजिटल कंप्यूटर है इसको कैटेगराइज करा गया है फोर ग्रुप में। तो पहला है micro computer, mini computer, main frame computer and super computer. तो जो माइक्रो कंप्यूटर है उसका एग्जाम्पल हो जाएगा आपका पीसी, पर्सनल कंप्यूटर भी बोलते हैं इसको। नेक्स्ट है लैपटॉप, डेस्कटॉप और पाम टॉप, ठीक है, ये इसके एग्जाम्पल हैं माइक्रो कंप्यूटर के, ठीक है, जो हम मोस्टली यूज़ करते हैं स्कूल के लैब वगैरह में जो यूज होता है, ठीक है, या घर पे हम यूज करते हैं, ये माइक्रो कंप्यूटर की कैटेगरी में आते हैं। मिनी कंप्यूटर में P D P eight, V X, ये इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक। उसके बाद आता है मेन फ्रेम कंप्यूटर, इसके एग्जाम्पल हैं आई बी एम जेड सीरीज़ के जो कंप्यूटर हैं और I B M seven zero four. Next आता है आपका सुपर कंप्यूटर। तो सुपर कंप्यूटर के एग्जाम्पल हैं परम, यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक, Param one thousand, C R A Y and deep blue. तो ये टाइप ऑफ कंप्यूटर मैंने आपको बता दिए हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching.